राजस्थान कॉंग्रिस में जारी उतल पुतल फिलहाल शान्त होती दिखाई नहीं दे रही है लेकिन इस पीज जो खबर सामने आई है वो बहुत ही चौक आने वाली है खबरों के मताबिक कॉंग्रिस नेता सचिन पाइलिट प्रदेश के मुख्य मंतरी बनते बनते रह गए थे क्योंकि अशोग गहलोत ने पहले ही मुख्य मंतरी पत्प के लिए खुद को आगे कर दिया था और सूनिया ने भी गहलोत के नाम को ही आगे बढ़ा है था दरसल अशोग गहलोत कॉंग्रिस के काफी पुराने नेता माने जाती है इसके साथ ही वो सूनिया के करीबी भी है यही वज़ा है कि सूनिया ने गहलोत कोई मुख्य मंतरी बनाने को लेकर सहमती जताई थी लेकिन राजिस्तान की जनता सचिंट पालेट कोई मुख्यमंतरी बनता हुआ देखना चाहती थी प्रदेश की जनता को भी ये बात पता है कि पार्टी को मझबूत करने में सचिंट पालेट ने अपनी जो भागीदारी निबाई है और जिस तरह से उन्होंने पार्टी को मजबूत करने का काम किया है ये काम कोई और नेता नहीं कर सकता था लेकिन जनता के फैसले के बाद भी कॉंग्रेस पार्टी अलकमान सोनिया गांधी ने अशोग गहलोत को ही मुख्य मंत्री के लिए आगे बढ़ा है था SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट